हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे, स्वस्थ होंगे। तो आज की रीडिंग आपको पता है कि अभी जो है, अभी की रीडिंग हम करने वाले हैं कि WO KYA SOCH RAHE HAIN AAPKE BARE MEIN, ठीक है। रीडिंग का टॉपिक यही रहेगा। देखेंगे हम आज के अपनी इस रीडिंग में कि आपके पार्टनर क्या सोच रहे हैं आपके बारे में, क्लियर तरीके से हम देखने की कोशिश करने वाले हैं, ठीक है। सो जनरल रीडिंग होगी, कलेक्टिव रीडिंग होगी हमेशा की तरह, आपको पता है। और जिनको ये ब्रेसलेट्स लेने हैं आप लोग कांटेक्ट कर सकते हैं। देखिए कितने खूबसूरत से ब्रेसलेट हैं न्यू डिज़ाइन में। ये डिज़ाइन आपको नहीं मिलेगा कहीं भी, किसी के पास भी, ठीक है। तो ये नए डिज़ाइंस अवेलेबल हैं, आप चाहें तो ले सकते हैं। लव ब्रेसलेट, करियर, प्रॉस्पेरिटी और, अ, हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छा सा ये ब्रेसलेट है, ठीक है। इसके बहुत सारे बेनिफिट्स हैं। ये तो स्पेशली लव लाइफ के लिए है, लेकिन ये जो ब्रेसलेट है आपके लिए बहुत बहुत इफेक्टिव है, ठीक है। तो इसको भी बाई कर सकते हैं, इसको भी बाई कर सकते हैं और इसको भी कर सकते हैं। ये डबल लेयर में है, ठीक है, तो आप इसको ले सकते हैं। चलिए करते हैं रीडिंग को स्टार्ट। देखते हैं कि आपके जो पार्टनर हैं WO KYA SOCH RAHE HAIN AAPKE BARE MEIN। ओके, तो मैं कार्ड निकाल रही हूँ, देखते हैं कि WO KYA SOCH RAHE HAIN AAPKE BARE MEIN। ओके, तो एनर्जीज पहले तो थोड़ा से कार्ड्स जो है ना, मैं ये कर रही हूँ कि <laughs> थोड़े से मिक्सअप कर लेते हैं कार्ड्स को, ताकि हमें भी क्लियर आंसर मिल सके। ओके, तो चलिए एनर्जी देखते हैं कार्ड्स की क्या है। ओके, थोड़ा सा ओके हो गए। चलिए अब मैं कार्ड्स निकालती हूँ, देखती हूँ कि आपके पार्टनर क्या सोच रहे हैं आपके बारे में। ओके ओके, सो कार्ड्स देखते हैं। फर्स्ट कार्ड है यहाँ पे फोर ऑफ कप्स का card. Okay, five of wands and है मेरे पास यहाँ पे चैरियट की एनर्जी, ठीक है। तो तीनों डेक से तीन तरह के, के मैंने पाइल बनाया है यहाँ पे, तीनों पाइल से मैंने निकाले हैं डेक से कार्ड, ठीक है। डेक से डेक तो एक ही है, लेकिन पाइल्स मैंने बना दिए हैं, ठीक है। तो pile number one, pile number two, pile number three, ठीक है। आपको चूज नहीं करना है, मैं सब में मिक्स बताऊंगी। ओके, तो यहाँ पे दिख रहा है कि आपके पार्टनर काफ़ी ज़्यादा सोच रहे हैं आपके बारे में, बहुत ही ज़्यादा। एक जो इनकी फीलिंग्स हैं, जो इमोशंस हैं, देखो ये सबसे पहले तो ये पर्सन बहुत अकेले हैं, बहुत ही ज़्यादा। इनका अकेलापन, इनका अधूरापन इनको खाए जा रहा है। ये ज़्यादा किसी से बातें नहीं कर रहे हैं, ज़्यादा किसी से भी बातें नहीं कर पा रहे हैं ये पर्सन, ज़्यादा किसी से भी उतना ज़्यादा घुलना मिलना नहीं हो पा रहा है। कहीं ना कहीं ये पर्सन बहुत ज़्यादा जो है ना यहाँ पे, अ, सिचुएशन को फेस कर रहे हैं, वैसे सिचुएशन को जो कि इनके लिए काफ़ी ज़्यादा कठिनदायक है, ठीक है। यानी कि आप दोनों के रिलेशनशिप में यहाँ पे फैमिली इश्यूज वगैरह हो सकते हैं, जिसकी वजह से ये पर्सन आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं, या फिर इनकी लाइफ में ऑलरेडी इतने ज़्यादा ऑब्स्टिकल्स हैं, इतने ज़्यादा चैलेंजेस हैं कि उनका सामना करना इनके लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल हो रहा है। ठीक है, आपके पार्टनर के लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल हो रहा है और ये पर्सन उन मुश्किलों का जो है ना सामना कर रहे हैं, बखूबी कर रहे हैं ये पर्सन। और देखो ये पर्सन अपनी सिचुएशन को संभालना तो चाह रहे हैं, लेकिन सिचुएशन इनकी ख़त्म नहीं हो रही है, यानी कि संभल नहीं रही है। और अचानक से देखो आपके पार्टनर आपके लिए एक्शन या डिसीजन लेने के बारे में भी सोचते हुए दिख रहे हैं, लेकिन अचानक से, ठीक है, अचानक से ये पर्सन का सोचना है कि अचानक से मैं कोई डिसीजन लूँगा, कोई एक्शन लूँगा और अपने पार्टनर के पास जाऊँगा, यानी कि इनका एक्शन लेने का मन है। ठीक है, आपके लिए एक जो होता है ना कि हाँ एक्शन लेना, फीलिंग्स, इमोशंस को जाहिर करना, है ना, देखो सिंबल्स मिल रहे हैं आपको, है ना। तो यहाँ पे दिख रहा है कि आपके पार्टनर आपको अपनी फीलिंग्स, अपने इमोशंस को बताना चाहते हैं सिक्स ऑफ कप्स के कार्ड से। देखो यहाँ पे भी सेम आया है एनर्जी कि आपके पार्टनर आपके लिए ज़्यादा फील करते हैं, ठीक है, ज़्यादा फील करते हैं और इसीलिए ये पर्सन जो है ना आपके बारे में ज़्यादा सोच रहे हैं। यहाँ पे क्या है, ये पर्सन को आपके साथ जो है ना एक बहुत ही बेहतरीन सी एनर्जी फील होती है और ये पर्सन वही उसी के बारे में सोच रहे हैं कि उसी के साथ मुझे ये कनेक्शन क्यों फील होता है, यानी कि ये कनेक्शन यानी कि सोलमेट कनेक्शन फील होता है इस पर्सन को आपके साथ। आपके साथ एक जो हाई हाई पावर वाला कनेक्शन है वो फील होता है इस पर्सन को। मैं देख पा रही हूँ कि ये पर्सन जो है ना आपको लेकर के बहुत ज़्यादा डीपली थिंकिंग करते हैं, बहुत ज़्यादा डीपली थिंकिंग करते हैं ये पर्सन, ठीक है। और द सन की एनर्जी है एकदम से आपके बारे में अभी ये पर्सन सोच रहे हैं कि काश आप उनका कनेक्शन जो है ना बहुत ही अच्छा हो जाता, बहुत ही एक, एक जो जिस तरीके का एक पर्सन के साथ कनेक्शन होना चाहिए, लव पर्सन के साथ कनेक्शन होना चाहिए, उस तरीके का कनेक्शन हो जाता आप दोनों का, तो आप दोनों की बल्ले बल्ले हो जाती, ठीक है। यानी कि आप दोनों के कनेक्शन में जो है ना यहाँ पे इम्प्रूवमेंट आ जाती है और आप दोनों ही एक दूसरे को बहुत अच्छे तरीके से समझ पाते हैं, ठीक है। तो आपके पार्टनर जो है ना आपके साथ एक बहुत ही खूबसूरत सी एक कहते हैं ना कि सपने देख रहे हैं। सपने देखने का मतलब यही है कि आपके साथ प्लानिंग कर रहे हैं, आपके साथ प्लानिंग करके ही रिलेशनशिप में आगे बढ़ना चाहते हैं। ये विदाउट प्लानिंग कुछ नहीं करना चाहते हैं, विदाउट प्लानिंग कुछ भी नहीं कर सकते हैं ये पर्सन। ये पर्सन जो है ना आपके साथ ही, ठीक है, फ्यूचर को देख रहे हैं और फ्यूचर में जो है ना आपके साथ ही आगे बढ़ना जो है इनको सही लग रहा है, ठीक है। ये पर्सन टेन ऑफ कप्स के एनर्जी में है, यानी कि ये पर्सन जो है ना सोच रहे हैं अपनी फैमिली से भी बात करने के बारे में, आपके बारे में, क्योंकि फैमिली जो है, ठीक है, फैमिली ज़रूरी है, हर किसी के लिए ज़रूरी है, आपके लिए भी ज़रूरी है, आपके पार्टनर के लिए भी ज़रूरी है। तो फैमिली के बारे में ये पर्सन का सोचना हो रहा है और ये पर्सन बार बार यही सोच रहे हैं कि हाँ काश ऐसा है, काश ऐसा होता, काश वैसा होता है ना। तो ये पर्सन की थिंकिंग मुझे नज़र आ रही है। ये पर्सन चाहते हैं, दिल से चाहते हैं कि आपके साथ जो है इनका कनेक्शन बने, आपके साथ इनका जो है फ्यूचर बने, आपके साथ जो है ना पूरी तरीके से ये पर्सन सिक्योर फील करे और आप भी सिक्योर फील करें, है ना। तो यहाँ पे दिख रहा है कि ये पर्सन जो है ना आपको लेकर के बहुत बहुत अच्छी सी एनर्जी फील कर पा रहे हैं, ठीक। ओके, यहाँ पे है the emperor की एनर्जी। The emperor की एनर्जी भी बता रही है कि आपके पार्टनर जो है फाइनली इनको इनको फील हो रहा है कि हाँ ये पर्सन जो है ना आ, अपना गुस्सा दिखा रहे हैं या अपना एटीट्यूड दिखा रहे हैं आपको, और ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है, इनके अंदर ऐसा कुछ नहीं है जो कि ये पर्सन दिखाए, लेकिन फिर भी आपको दबा के रखना ज़्यादा इनको लग रहा है कि हाँ इन्होंने जो है ना अपनी जो अपनी जो थॉट है आपके ऊपर थोप दिया है, ठीक है, आप के लिए क्या सही है क्या नहीं है ये पर्सन डिसाइड करते हैं, तो ये कहीं ना कहीं गलत है। इनको फील हो रहा है कि नहीं ये रोकना टोकना अच्छा नहीं है और कहीं ना कहीं ये पर्सन जस्टिस नहीं कर रहे हैं, इनको फील हो रहा है। तो ये पर्सन फील कर करके यहाँ पे दिख रहा है कि ये पर्सन एक्शन लेना तो चाह रहे हैं लेकिन ले नहीं पा रहे हैं। मुझे यहाँ पे ये भी दिख रहा है, देखो एक तो इस पर्सन का ईगो इतना ज़्यादा है, ईगो की वजह से ये पर्सन रुके हुए हैं, ईगो की वजह से ये पर्सन आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं, जो कि इनके लिए बहुत गलत है, ठीक है। ये पर्सन जो है ना गलत तो नहीं करेंगे, यहाँ पे ऐसा फील हो रहा है मुझे कि ये पर्सन गलत तो नहीं करना चाहते, लेकिन गलती हो जाती है, ठीक है, इंसान से ही गलती होती है। देखो यहाँ पे ट्रस्ट इश्यूज भी हैं आप दोनों के बीच में, सेवन ऑफ सॉर्ट्स की एनर्जी है तो ट्रस्ट इश्यूज भी हैं आप दोनों के बीच में, और ट्रस्ट कुछ ज़्यादा ही है, ठीक है, ट्रस्ट इश्यूज कुछ ज़्यादा ही हैं। आपके पार्टनर ने मुझे लगता है कि पहले भी कई बार आपको धोखा दे दिया है और पहले भी धोखा देने के कारण से आप जो है इनके ऊपर ट्रस्ट नहीं कर पा रहे हो, जो कि सही बात है। एक बार जब किसी का जब किसी के ऊपर से ट्रस्ट ख़त्म हो जाता है ना तो फिर फिर वो बन नहीं पाता है। प्रॉब्लम यहाँ पे ये आ जाती है और यही हो रहा है यहाँ पे। ये पर्सन के ये पर्सन का दिख रहा है कि ये पर्सन ये पर्सन जो है ना पूरी तरीके से तैयार नहीं हो पा रहे, यानी कि इनको भी पता है कि आप इनके ऊपर पूरी तरीके से ट्रस्ट नहीं करते हो, पूरी तरीके से आप ट्रस्ट कभी नहीं करोगे, क्योंकि ये पर्सन ने आपका ट्रस्ट तोड़ दिया है। ये पर्सन ने इतना ज़्यादा सेल्फिश होकर के आपके साथ डील किया है या सेल्फिशनेस अपनी दिखाई है कि वाकई में आप भी जो है ना यहाँ पे दांतों तले उंगली दबा लेते हो कि यार इतना ज़्यादा कोई कैसे सोच सकता है अपने बारे में, सिर्फ अपने बारे में, सिर्फ अपने बारे में, अपने फ़ायदे की बातें सोचना, अपने फ़ायदे के लिए करना, है ना। तो कहीं ना कहीं ये पर्सन जो है ना बस अपना फ़ायदा देखते हैं, अपना फ़ायदा सोचते हैं, तो आप भी इनके ऊपर उतना ज़्यादा ट्रस्ट करने में जो है ना इंटरेस्टेड नहीं हो। मुझे यहाँ पे ये फील हो रहा है कि आपने भी जो है ना अब कान पकड़ लिया कि नहीं मुझे इसके ऊपर ट्रस्ट ही नहीं करना है, क्योंकि इसने मेरा ट्रस्ट बार बार तोड़ा है, ठीक है। तो यहाँ पे दिख रहा है ये पर्सन मनी माइंडेड हो सकते हैं, बट हाँ यहाँ पे ये भी दिख रहा है कि हाँ ये पर्सन लॉयल भी है, ठीक है। यहाँ पे इस पर्सन को लॉयल्टी बहुत ज़्यादा पसंद है और ये पर्सन के पास हो सकता है कि एक डॉग भी हो, है ना। मुझे यहाँ पे दिख रहा है कि ये पर्सन जो है ना डॉग लवर हो सकता है और ये पर्सन अपने पैसों के प्रति, ठीक है, बहुत ज़्यादा फोकस रहता है, बहुत संभाल के रखना पैसों को, बहुत आ, कम खर्चा करना, ऐसा भी मुझे नज़र आ रहा है, ठीक। ये पर्सन सोचते हैं आपके बारे में। देखो आ, मैंने पहले भी कहा कि ये पर्सन थोड़ा सा अपने फ़ायदे की बात ज़्यादा सोचते हैं। तो अगेन कहूँगी कि ये पर्सन अपने फ़ायदे की बात ज़्यादा सोचते हैं और फ़ायदे की बात सोच करके ही इस पर्सन को लग रहा है कि हाँ आपके साथ जो है आगे जाना चाहिए या नहीं जाना चाहिए, ठीक है। तो आ, मुझे यहाँ पे यही फील हो रहा है आपके कार्ड्स में कि आपके जो पार्टनर हैं आपको लेकर के थोड़ा सा एक आ, जो माइंड जो होता है ना कि वो सही करना चाहते हैं। क्वीन ऑफ वैंड्स, ये पर्सन को आपकी तरफ बहुत ज़्यादा अट्रैक्शन फील हो रहा है। ये पर्सन सोच रहे हैं कि हाँ मुझे लगता है कि आप कुछ स्टेटस वगैरह भी लगा रहे हो आजकल, जैसे कि बहुत हैप्पी वाला स्टेटस लगा रहे हो, या आप आप अपने फ्रेंड्स के साथ घूमने गए हो, या फिर आप कुछ ऐसा लगा रहे हो जिसमें आप बहुत ज़्यादा खुश नज़र आ रहे हो, बहुत ज़्यादा ऐसा दिखा रहे हो कि हाँ तू आए ना आए मैं तेरे बगैर खुश हूँ, ठीक है, तो ऐसा आप दिखा रहे हो। तो ये पर्सन वही सारी चीज़ें देख करके सोच रहे हैं कि यार ये इतना ज़्यादा जो है ना, इतना ज़्यादा पॉजिटिव कैसे है, इतना ज़्यादा पॉजिटिव हो कैसे गई या हो कैसे गया, क्योंकि आ, मैं इसके लाइफ में नहीं हूँ, है ना, फिर भी इतना ज़्यादा पॉजिटिव कैसे हो सकता है ये पर्सन, ठीक है। मैं यहाँ पे इतने ज़्यादा सोच रहा हूँ या सोच रही हूँ, लेकिन उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, ठीक, इनको ऐसा फील होता है, ठीक है, और इनको ऐसा फील हो रहा है, मुझे यहाँ पे ऐसा दिख रहा है। चलिए यहाँ पे दिख रहा है किंग ऑफ कप्स की एनर्जी के अनुसार से कि ये पर्सन को बहुत ज़्यादा इमोशनली फीलिंग्स हो रही हैं, बहुत इमोशनल जो है कनेक्शन फील हो रहा है इस पर्सन को आपके लिए। और ये पर्सन जो है ना इमोशनल कनेक्ट कनेक्ट हो करके, मतलब एक जो होता है ना कि डीप फीलिंग्स है ना, तो डीप फीलिंग्स मुझे इनकी नज़र आ रही हैं, डीपली ये पर्सन सोचते हुए आपके बारे में दिख रहे हैं मुझे, ठीक है। सो यहाँ की एनर्जी के अनुसार से ये देख पा रहा हूँ। चलिए कुछ अदर कार्ड निकालते हैं, यानी कि कुछ ऑरिकल डेक से देखते हैं कार्ड्स। ओके, चलिए कुछ और कार्ड्स निकालते हैं, देखते हैं कि क्या है कार्ड्स की एनर्जी, ठीक है, उसके बाद हम रीडिंग करेंगे। ओके, सो चलिए देखते हैं कार्ड्स। ओके, सो देखिए यहाँ पे रेस्ट एंड रिकंसाइडर का कार्ड आया है, जो कि बता रहा है कि आपके जो पार्टनर हैं, देखो ये पर्सन के अंदर क्या है ना कि कुछ डर है, जैसे होता है ना कि अंदर से फील नहीं होता है, हमें सिक्योर फील नहीं होता है, हम इनसिक्योर फील करने लगते हैं कि यार पता नहीं होगा नहीं होगा। हम चीज़ों को लेकर के, अपनी फीलिंग्स को लेकर के, अपने इमोशंस को लेकर उतने ज़्यादा श्योर नहीं होते हैं। तो वैसा ही है इस पर्सन का कि ये पर्सन श्योर नहीं है और ये पर्सन जो है ना अपनी फीलिंग्स, अपने इमोशंस को बता नहीं पा रहे हैं, जिसके कारण से मुझे यहाँ पे थोड़ा सा इनकी वीक एनर्जी दिख रही है। तो कहीं ना कहीं जो है ना एक जो कनेक्शन है वो मैं इनका श्योर नहीं देख पा रही हूँ, ठीक है। तो मैं यहाँ पे देख पा रही हूँ ना कि ये पर्सन जो है ना बहुत ज़्यादा डरते हुए दिख रहे हैं, डर वाली एनर्जी मुझे इनकी फील हो रही है, ठीक है। चलिए और कार्ड देखते हैं। तो यहाँ पे वही है, आपके जो पार्टनर हैं सोच रहे हैं कि इस रिलेशनशिप में मुझे बहुत मेहनत करनी पड़ेगी, जी तोड़ मेहनत करनी पड़ेगी, तब जाके मुझे इस रिलेशनशिप में कोई सक्सेस मिल पाएगी या कुछ हो पाएगा। क्योंकि रिलेशनशिप है तो दोनों का ही एफर्ट्स डालने पड़ेंगे, किसी के एक के एफर्ट डालने की वजह से कोई रिलेशनशिप सक्सेस नहीं हो पाता है, चाहे मेरा हो चाहे आपका हो या फिर किसी और का हो, ठीक है। रिलेशनशिप जो है ना इसमें एफर्ट्स दोनों तरफ से डालनी होती है और एफर्ट्स दोनों तरफ से डाले जाएं तभी इसमें रिजल्ट भी मिलता है, ठीक है। तो मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि आपके पार्टनर जो है ना यही सोचते हुए दिख रहे हैं, कंट्रोल करते हुए काफ़ी दिख रहे हैं अपनी फीलिंग्स अपने इमोशंस को कहीं हद तक जो है ना ये पर्सन कंट्रोल कर रहे हैं। देखो अपने इच्छाओं पे काबू पा लेना है ना बहुत बड़ी बात होती है और ये पर्सन वही ट्राई कर रहे हैं, अपनी इच्छाओं पे काबू पाने की कोशिश, यानी कि इनके अंदर जो फीलिंग्स हैं जो इमोशंस हैं बहुत अच्छे तरीके से कंट्रोल कर रहे हैं, बहुत अच्छे तरीके से कंट्रोल करना चाह रहे हैं। ये नहीं चाहते हैं कि हाँ इमोशंस आउट ऑफ कंट्रोल हो, फीलिंग्स आउट ऑफ कंट्रोल हो, या फिर आगे कुछ ऐसा हो जिसकी वजह से ये डिस्टर्ब रहे हैं, ठीक है। ये ऐसा कुछ नहीं चाहते हैं। तो यहाँ पे मुझे फील हो रहा है ना कि ये पर्सन जो है ना बहुत अकेलापन फील कर रहे हैं। यहाँ पे फीलिंग अलोन का भी कार्ड आया है, तो इनको ऐसा लग रहा है, ये पर्सन सोच रहे हैं कि यार अगर अगर कुछ नहीं हो सकता है तो क्या रास्ता बचता है। रास्ता तो यही बचता है ना कि हाँ मूव ऑन करो, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे ये पर्सन को अकेलापन फील हो रहा है। ये पर्सन हमेशा जो है ना हर रात हर रात बस चांद को देखते रहते हैं और चांद से बातें करते रहते हैं। तो ये पर्सन की फीलिंग्स ऐसी हैं कि हाँ आखिर मैं कब तक ऐसे करता रहूँगा, ऐसे चांद को देखना और सितारों को देखने से तो कुछ नहीं होता है, है ना। प्रैक्टिकल बातें हैं कि चांद सितारों को देखने से कुछ नहीं मिलेगा, करना है तो तेरे को करना है, नहीं करना है तो तू वहाँ पे छोड़ दे, है ना। तो ये वाली एनर्जी यहाँ पे दिख रही है मुझे, यहाँ पे क्लियरली दिख रहा है कि ये पर्सन ने डिसीजन लिया है और यहाँ पे यही है कि इनको अफसोस काफ़ी ज़्यादा हो रहा है कि इन्होंने आपको तकलीफ दिया है, इन्होंने आपको धोखा दिया है, इन्होंने आपको चीट किया बहुत अच्छे तरीके से, आपके विश्वास के साथ खेला, आपके जो है आपकी फीलिंग्स आपके इमोशंस की कोई वैल्यू नहीं की। तो कहीं ना कहीं ये पर्सन को ऐसा फील हो रहा है कि हाँ ये पर्सन जो है ना बहुत ज़्यादा जो है बहुत ज़्यादा वीक एनर्जी से गुजर रहे हैं, बहुत ही ज़्यादा, ठीक है। तो मैं यहाँ पे देख पा रही हूँ कि ये पर्सन को बहुत ज़्यादा रिग्रेट फील हो रहा है आपके लिए, ठीक है। सो ये है आज की रीडिंग, आपकी रीडिंग। मिलते हैं फिर अगली रीडिंग में, तब तक हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और खुश रहिए। आप मुझसे कुंडली रीडिंग लेने के लिए भी और पाम रीडिंग लेने के लिए भी कांटेक्ट कर सकते हैं। सो मिलते हैं अगली रीडिंग में, बाय बाय।